देश की अजादी में मुख्य सयोग देने वाले चंदर शेखर अजाद आज़े के दिन पंच तत्व में विलिन हो गए थे भारतिय सुदंतरता संग्राम के महनायक एवं लोगप्रिय सुदंतरता सनानी चंदर शेखर अजाद का जर्म 23 जुलाई 1906 को मध्या प्रादेश के जाबु अजले के भाबरा नामक स्थान पर हुआ था चंदर शेखर अजाद ने ब्रिटिश समाच के आपनी वेशक शासन की खिलाफ कड़ा संगर्श किया था और आजवी के दिन 27 फरवरी 1931 को अजाद पंच्टत्म में वलीन हो गए थे अधिक जानी कारी देते हुए कॉंग्रस पार्टी के राज्य समन्व्यक डेटा विशलेशन विभाग के स्टेट कॉडिनेटर मुकेश शर्मा ने चंदर शेकर अजाद को भापूर्ण शद्धांजली दी साथ ही बताया कि देश की अजादी में चंदर शेकर अजाद ने मुक्या भूमी का निबाई थी और पंदरा वर्ष की उम्पर में गांधी जी से प्रभावित होकर अस्वयोग आंदोलन में अपना मुक्य योगदान भी दिया था आजी के दिन चंदर शेकर अजाद पंच्चतत में वरीन हो गए थे देश की अजादी के लिए जब भी अपना भलिदान देने वाले करांतिकारियों के बारे में बात की जाती है तो चंदर शेकर अजाद जी का नाम पर मुक्ता से लिया जाता है आजी के दिन स्टाइफ फरवकी में 31 को वो लड़ते लड़ते इस देश के लिए शेहित हो गए थे महज 15 वर्ष की आयू में गांदी जी से परभावित होकर अस्वह अंदोलन में उन्हेंने हिस्सा लिया था और इस देश को सरतंतरता दिलवाने में वो हमेशा अग्रणी पंक्ती में खड़े रहते थे इस देश के लिए उनका बलिदान कभी नहीं भुलाया जा सकता है इस तरह के करंटी कारी जो हमारी देश में पैदा हुए हैं चाहे वो चंदर शेकर अजात रहे हैं सुभा शिदर बोस रहे हैं वादर सिंजी रहे हैं यह से हजारों करंटी कारी इस देश में हुए हैं यह जो हमारा देश है इनी करंटी कारियों के बज़रतार स्वतमतर हो पाया है तो मैं आज के दिन इन मान नेता को मान कर्मतिकारी को बहुत बिनी श्रदांजली अर्पित करता हूँ देश की अजादी में मुख्य सयोग देने वाले चंदर शेकर अजाद आज़े के दिन पंच तत्व में विलिन हो गए थे भारतिय सुदंतरता संगराम के महनायक एवं लोगप्रिय सुदंतरता सनानी चंदर शेकर अज़ाद का जर्म 23 जुलाई 1906 को मध्या प्रादेश के जाबु अजले के भवरा नामक स्थान पर हुआ था चंदर शेकर अज़ाद ने ब्रिटिश समाच के आपनी वेशक शासन के खिलाफ कड़ा संगर्श किया था और आज़ोई के दिन 27 परवरी 1931 को अज़ाद पंच तत्म में वलीन हो गए थे अधिक जानी कारी देते हुए कॉंगर्स पार्टि के राज़े समन्वियक डेटा विशलेशन विभाग के स्टेट कॉडिनेटर मुकेश शर्मा ने चंदर शेकर अज़ाद को भावपूर्ण शद्धांजली दी साथ ही पताया कि देश की अज़ादी में चंदर शेकर अज़ाद ने मुख्य भूमी का निबाई थी और 15 वर्ष की उम्रों में गांधी जी से प्रभावित होकर अस्था योग आंदोलन में अपना मुख्य योगदान भी दिया था आज़ी के दिन चंदर शेकर अज़ाद पंच्टत में वरीन हो गए थे इस देश को सरतंतरता दिलवाने में वो हमेशा अग्रणी पंक्ती में खड़े रहते थे इस देश के लिए उनका बलिदान कभी नहीं भुलाया जा सकता है इस तारह के करंटिकारी जो हमारी देश में प्यदा हुए हैं चाहे वो चंदर शेकर अजाद रहे हैं सुभाश द करंटिकारी इस देश में हुए हैं यह जो हमारा देश है इनी करंटिकारियों के बदर्वतार स्वतंतर हो पाया है तो मैं आज के दिन इन मान नेता को मान करंटिकारी को बहुत भीनी स्रद्राजली अर्पित करता हूंगा